अभी Subscribe करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
देखिए, यदि बेटे बेटी की आयु बहुत हो गई है और शादी विवाह में बहुत विलंब हो रहा है तो ऐसी स्थिति में हमें जो शास्त्रीय विधि से अनुष्ठान बतलाए गए हैं उनका आश्रय ले लेना चाहिए। पहली बात तो यह है कि समय रहते बेटा बेटी का विवाह कर दें। हम लोग कई बार यह करते हैं कि जिस समय उनके विवाह का योग होता है उस समय हम ध्यान नहीं देते। अभी तो बच्चे बहुत छोटे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। अब उस समय छोटे सोच करके, छोटे समझ करके हमने विवाह नहीं किया। अब उनका जो ग्रहों की स्थिति के अनुसार विवाह का जो समय था, जो उनके प्रबल योग विवाह के थे, वो समय हमने प्रमाद में अथवा किन्हीं किन्हीं कारणों से निकाल दिया। जब विवाह योग निकल जाएगा तो फिर योग दोबारा बनने में बड़ी कठिनाई होती है, विलंब होता है। आजकल ऐसी समस्याएं बहुधा समाज में देखी जाती हैं। बेटियां सियानी हो रही हैं, उनके लिए उपयुक्त वर नहीं मिल पा रहा है। बेटे पढ़ लिख गए हैं लेकिन उनको अच्छी कुलवधुआं पत्नियां नहीं मिल पा रही हैं, तो उसके लिए शास्त्रों में उपाय वर्णित हैं। देखिए, शादी विवाह ना हो पाने का एक बहुत बड़ा कारण तो यह है कि आज हम समाज से उतना अच्छे से जुड़ कर नहीं रह पाते जिसकी आवश्यकता है। हमने देखा है पिछले समय में हमारे बुजुर्ग कितने सामाजिक हुआ करते थे, सामाजिक आयोजनों को अटेंड करते थे, समाज के लोगों से बहुत मेल जोल रखते थे। यद्यपि उस समय संचार के साधन इतने नहीं थे, साधन नहीं थे, इन सब के बावजूद भी समाज में बड़ी एकता थी। सब लोग एक दूसरे के यहाँ कार्यक्रमों में पहुँचते थे, मिलते थे, रहते थे, उठते थे, बैठते थे, जिससे कि तमाम तरह की उनकी चर्चाएं होकर के और तमाम संबंध बेटा बेटी के वहीं निश्चित हो जाया करते थे। दूसरी बात यह है कि जैसे बेटे की शादी नहीं हो रही है तो उसके लिए दुर्गा सप्तशती में जो मंत्र है, हम कई बार बता चुके हैं, पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम, इस देवी मंत्र का आश्रय लीजिए, निश्चित ही आपके लिए बहुत अतिशीघ्र सफलता मिलेगी। हम पूरे जिम्मेवारी से, पूरे विश्वास के साथ और पूरे आपको विश्वासपूर्वक कह रहे हैं कि आपको बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। इस मंत्र का आप जाप करवाइए किसी अच्छे ब्राह्मण को बुला करके, साथ में ही अपनी कुंडली जरूर दिखाइए किसी अच्छे विद्वान ज्योतिषी को, जो उसमें उचित अनुचित देख करके आपको बतला सकें कि किन्हीं ग्रहों के कारण तो कोई परेशानी नहीं है। कई बार ग्रहों की स्थिति के कारण, देखिए दाम्पत्य भाव का जो जो जन्म कुंडली है, जन्मांक है, उसमें सप्तम जो भाव होता है उस सप्तम भाव से दाम्पत्य सुख देखा जाता है। उस ग्रह की स्थिति क्या है सप्तम भाव में, वहाँ किस ग्रह की दृष्टि है, कौन से वहाँ के स्वामी हैं, राशि स्वामी कौन है, आदि आदि विचार किया जाता है। तो जहाँ सप्तम भाव में सूर्य का संबंध होता है, सातवें घर में सूर्य बैठे हैं, सूर्य की राशि है, सूर्य की दृष्टि है, तो उन जातकों की विवाह आदि में विलंब होता है, उनको विवाह में कठिनाई का सामना करना पड़ता है, दाम्पत्य सुख में कई बार न्यूनता रहती है। तो उन्हें सूर्य का उपाय करना चाहिए। सूर्य को प्रसन्न करने के लिए उपाय किए जाते हैं, तरह तरह के उपाय बतलाए जाते हैं। तो आप किसी अच्छे ज्योतिषी से अपने कुंडली भी दिखवा सकते हैं, उसका परामर्श प्राप्त कर लें। साथ में ही आप ये देवी जी का अनुष्ठान करें, इससे बहुत लाभ आपको प्राप्त होगा। केवल पत्नी नहीं बल्कि सुयोग्य पत्नी प्राप्त होगी। पत्नी मनोरमाम देही, मन के अनुसार चलने वाली पत्नी मनोरमाम देही मनोवृत्तानुसारणीम तारणीम दुर्ग संसार सागरस्य, इस संसार रूपी दुर्ग से तारने वाली होगी। ऐसी सुयोग्य पत्नी आपको प्राप्त हो, ऐसी जगदम्बा से प्रार्थना की जाती है और जगदम्बा की कृपा से निश्चित आपको ऐसी ही पत्नी प्राप्त होगी। हमारा खूब आशीर्वाद है, आपका घर जल्दी बसे और आपका घर प्रसन्नता से भरा रहे, आपको सुयोग्य पत्नी प्राप्त हो।